जिन लोगों का लक्ष्य महान और बड़ा होता है साहब, वो फिर रास्ते में आने वाली छोटी मोटी तकलीफ़ों, मुश्किलों, रुकावटों की परवाह नहीं करते हैं। नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपका दोस्त कवि आदि गणेश। स्वागत करता हूं आप तमाम साथियों का हिंदी ग्रेड सेकंड के अंदर, या यूं कहूं ग्रेड सेकंड हिंदी का जो पाठ्यक्रम है उसमें जो बदलाव हुआ है, नई कहानी जोड़ी गई है पूस की रात। पूस की रात रचनाकार कौन है? अपने प्रेमचंद जी, मुंशी प्रेमचंद जी रचनाकार हैं। ये नई कहानी जोड़ी गई है और बहुत बेहतरीन ढंग से मैं आपको ये करवाऊंगा, एक एक चीज़ बताऊंगा, स्पष्ट करता चलूंगा जहां से जो सवाल बन सकता है। आप वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लीजिए। आप निश्चिंत रहिए, जो भी नया पाठ्यक्रम जुड़ा है उसको बहुत बेहतरीन ढंग से आपको करवाया जाएगा, समझाया जाएगा। और वीडियो के आखिर में कुछ और आपको सूचना दूंगा मैं जो महत्वपूर्ण है। टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। कवि आदि गणेश हिंदी नाम से टेलीग्राम चैनल है जिस पर 6000 से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं, उसको आप ज्वाइन कीजिए। वहाँ पर मैं सवाल वगैरह डालता रहता हूँ। देखिए, यूँ तो कई साथियों ने इस कहानी को पढ़ा दिया है, लेकिन केवल पढ़ा देना ही पर्याप्त नहीं होता है। वहाँ पर भी आपको अच्छा पढ़ाया होगा, समझ में आया होगा, लेकिन यहाँ आप पढ़ोगे तो एक एक चीज़ स्पष्ट होगी कहाँ से क्या सवाल बन सकता है। और ये कहानी बनने के बाद में जब हम टेस्ट का प्रश्नों का सिलसिला भी प्रारंभ करेंगे तो आपको इससे बनने वाले सवाल भी आपको करवा दिए जाएंगे। और अतिरिक्त देखिए, कहानी में प्रारंभ करूं उससे पहले मैं आपको बता दूं, मुंशी प्रेमचंद जो है अपने, इनका परिचय तो आपको मैंने पहले वाले पाठों में बहुत विस्तार से है जो करवाया है, ठीक है। लेकिन इस कहानी के विषय में थोड़ी सी मैं बात करूं तो जो पूस की रात ये कहानी है ये 1930 में प्रकाशित होती है। अगर ये पूछ लिया जाए, क्योंकि थोड़ी सी जानकारी हमें जरूरी होती है जानना, 1930 में प्रकाशित करवाया जाता है इसको। और कहाँ करवाया जाता है? माधुरी में। कहाँ पर? माधुरी, हंस, माधुरी, मर्यादा, ये इनकी पत्रिकाएं थी। तो पूस की रात कहानी को सन 1930 में माधुरी में प्रकाशित है जो करवाया जाता है। यानी कि हम कह सकते हैं तब तक 1930 में जब ये प्रकाशित करवाते हैं इसको, तब तक प्रेमचंद का जो यथार्थवादी दृष्टिकोण था वो पूर्ण रूप से स्पष्ट है जो होने लगा था, या यूं कहें यथार्थवादिता उनके अंदर है जो ज़्यादा उभर कर आ रही थी। इस समय तक जो प्रेमचंद के सामने जो कोरा आदर्शवाद था, जो वो सप्त सरोज से जो प्रारंभ करते हैं उससे लेकर चले थे और उसका निर्वाह करते करते पांच फूल तक है जो आ चुके थे। ये इनकी रचना ही है, ठीक है। प्रेमचंद आगे ये भी स्वीकार करते हैं इस चीज़ में कि यथार्थवादी वो यथार्थवादी कभी नहीं थे उस अर्थ में जिस अर्थ में प्रगतिवाद उन्हें रखने का प्रयत्न है जो करता है। वो कहते भी एक दिन कि मैं यथार्थवादी नहीं हूं, ठीक है। आगे इस कहानी की हम बात करें पूस की रात की, थोड़ा सा मैं संदर्भ आपको देता चलता हूं।
पूस की रात जो कहानी है एक प्रकार से मानव के आर्थिक शोषण और समाज की व्यवस्था पर व्यंग्य के रूप में है जो लिखी गई है। देखिए ये चीज़ भी आप नोट कर लीजिए, 1930 यहाँ लिख देता हूँ मैं वापस 1930। लेकिन इस कहानी के संदर्भ की बात करें तो एक प्रकार मानव के आर्थिक शोषण, मानव के, ये विशेषता में थोड़ी सी लिख लेना इसके संदर्भ में, मानव के आर्थिक शोषण और साथ में मानव के आर्थिक शोषण और समाज की व्यवस्था पर व्यंग्य, समाज की व्यवस्था पर व्यंग्य देखने को आपको इसके अंदर है जो व्यवस्था पर व्यंग्य, ठीक है, ये चीज़ आपको जाननी बहुत जरूरी है, ये मिलता है, ठीक है। अब इस कहानी में क्या है, इस कहानी में आगे हम देखें थोड़ी सी बात तो जो कहानी के पात्र हैं, जो पात्र है वो एक गरीब किसान है और कहानी का जो आरंभ है वो महाजन को कुल जो उसकी जमा पूंजी 3 रुपये दे देने के बाद हल्कू से है जो प्रारंभ होता है। तो अब हम कहानी का जो विधिवत रूप से प्रारंभ करते हैं। देखिए साहब, हल्कू ने आकर स्त्री से कहा सहना आया है। हल्कू ने आकर स्त्री से कहा सहना आया है। पहली पंक्ति को भी ध्यान में रखना, पहली पंक्ति देकर पूछा जा सकता है किस कहानी की है यह पंक्ति, ठीक है। लाओ जो रुपए दे रखे हैं उसे दे दूं, किसी तरह गला तो छूटे। मुन्नी झाड़ू लगा रही थी, मुन्नी झाड़ू लगा रही थी, पीछे फिरकर बोली तीन रुपए ही, तीन ही रुपए हैं। कितने रुपए हैं? तीन ही रुपए हैं। और यहाँ पर देखिए जो 3 रुपए हैं उसकी धर्मपत्नी मुन्नी ने अपने प्रियतम जो प्रियवर है पति हल्कू के लिए कंबल देने के लिए जमा किए हुए थे। तो यहाँ पर ध्यान में रखना मुन्नी कौन है? मुन्नी है साहब पत्नी, किसकी? जो धर्मपत्नी है मुन्नी, किसकी? पति हल्कू की, हल्कू की पत्नी है मुन्नी। ये सवाल भी पूछा जाए तो जरूर आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मुन्नी क्या कर रही है, मुन्नी झाड़ू लगा रही थी और पीछे फिरकर बोली 3 ही रुपए हैं, दे दोगे तो कंबल कहाँ से आवेगा। ये कंबल के लिए रख रखे थे हल्कू के लिए। माघ पूस की रात रात हार में कैसे कटेगी, उससे कह दो फसल पर दे देंगे, अभी नहीं, कि फसल जब होगी अच्छे से ठीक से तब है जो दे देंगे। अब देखिए आगे, हल्कू एक क्षण अनिश्चित दशा में जो खड़ा रहा, पूस सिर पर आ गया, कंबल के बिना हार में रात को वह किसी तरह जो सो नहीं सकता है साहब, किसी तरह सो नहीं सकता है। मगर सहना मानेगा नहीं, घुड़कियां जमावेगा, गालियां देगा, बला से जाड़ों में मरेंगे मरेंगे, बला तो सिर से है जो टल जाएगी।
तो आगे देखिए टल जाएगी। ये सोचता हुआ अपनी भारी भरकम डील ली हुई है। अब देखिए नाम तो इसका हल्कू है लेकिन शरीर से बहुत भारी भरकम है, विपरीत है समझो आप, नाम हल्कू है लेकिन क्या है, डील से भारी भरकम है कौन, हल्कू। तो यहाँ पर एक जगह है माघ माघ पूस की रात हार में कैसे कटेगी, यानी खेत के अंदर काम करते कैसे कटेगी, जो उसके नाम को झूठ है जो सिद्ध करता था। यानी ये सवाल पूछ लिया जाए, पहली बात तो कंबल के लिए कितने रुपए इकट्ठे कर रखे थे, तीन रुपए इकट्ठे कर रहे थे, पहला सवाल बन गया। दूसरा सवाल यह बन गया हल्कू की पत्नी का नाम क्या है, मुन्नी, दूसरा सवाल यह बन गया। ठीक है, सेना भी एक पात्र है। और भारी भरकम शरीर वाला कौन था, हल्कू, तीसरा यह बन गया। स्त्री के समीप आ गया और खुशामद करके बोला, दे दे गला तो छूटे, कंबल के लिए कोई दूसरा उपाय सोचूंगा। कि दे दो तुम, इससे तो पीछा छूटे यार, ये कई रोज से है जो दिमाग खा रहा है, पैसे पैसे पैसे, तो इसको तो छुड़ाओ पीछा, कंबल के लिए और सोचूंगा कोई। मुन्नी उसके पास से दूर हट गई और आंखें तरेरती हुई बोली, कर चुके दूसरा उपाय, जरा सुनूं तो कौन सा उपाय करोगे कि तुम अभी पैसे दे दोगे तो तूने तो बक दिया, यहाँ पर बोल दिया कि दूसरा उपाय कर लेंगे, बता कौन सा उपाय करेगा। कोई खैरात दे देगा कंबल, कोई खैरात में थोड़ी दे देगा तुम्हें कंबल। न जान कितनी बाकी है जो किस तरह चुकने ही नहीं नहीं आती, न जाने कितनी बाकी है जो किसी तरह चुकने ही नहीं आती। मैं कहती हूँ तुम क्यों नहीं खेती छोड़ देते, उसको बोलती है हल्कू को मुन्नी कि मैं कहती हूँ क्यों तुम खेती नहीं छोड़ देते, मरमर काम करो, उपज हो तो बाकी दे दो, चलो छुट्टी। बाकी चुकाने के लिए ही तो हमारा जन्म हुआ है। बाकी मतलब जो लोगों से उधार ले रखा है, ब्याज वगैरह पे रुपए ले रखे हैं कि वो चुकाने के लिए बाकी जो बकाया वो चुकाने के लिए तो हमारा जन्म हुआ है। पेट के लिए मजदूरी करो, ऐसी खेती से तो बाज आए, मैं रुपए न दूंगी न दूंगी। ठीक है, पेट के लिए खेती करो, ऐसी खेती से तो बाज आए। ये पंक्ति देकर पूछा जा सकता है किसका कथन हो, ध्यान में रखना, मुन्नी का कथन है। मैं रुपए न दूंगी, मैं रुपए न दूंगी। हल्कू उदास होकर बोला, तो क्या गाली खाऊं अब मैं? मुन्नी ने तड़प कर कहा, गाली क्यों देगा, क्या उसका राज है? मुन्नी ने तड़प कर कहा, गाली क्यों देगा, क्या उसका राज है? ये कथन पूछ लिया जाए तो किसका है, मुन्नी का। ध्यान में रखना, इसी तरीके से कथन पूछे जा सकते हैं इस कहानी से। मगर ये कहने के साथ ही उसकी तनी हुई बोहें ढीली पड़ गई। हल्कू के उस वाक्य में जो कठोर सत्य था वह मानो एक भीषण जंतु की भांति उसे घूर रहा घूर रहा था। उसने जाकर आले पर से रुपए निकाले और लाकर हल्कू के हाथ पर रख दिए। फिर बोली, तुम छोड़ दो अब की से खेती, कि अब की बार ये लास्ट है, इसके बाद में खेती वगैरह ये करना तुम छोड़ दो। मजदूरी में सुख से एक रोटी तो खाने को मिलेगी। अगर मजदूरी करोगे तो सुख से एक रोटी, सुख चैन से एक रोटी तो खाने को मिलेगी, वरना ये रोज़ रोज़ मांगने आते रहेंगे, इस झपाड़ में पड़े रहोगे। किसी की धौंस तो न रहेगी, कोई रोज़ रोज़ धौंस तो नहीं दिखाएगा अपने। अच्छी खेती है, मजदूरी करके लाओ, वह भी उसी में झोंक दो, उस पर धौंस। हल्कू ने रुपए लिए और इस तरह बाहर चला। हल्कू ने रुपए लिए, हल्कू ने रुपए लिए और इस तरह बाहर चला मानो अपना हृदय निकाल कर देने जा रहा हो। और उसने उसने मजदूरी से एक एक पैसा काट काट कर तीन रुपये कंबल के लिए जमा किए थे, वह आज निकले जा रहे हैं, हाथ से निकले जा रहे हैं। एक एक पग के साथ उसका मस्तक पानी दीनता के भार से जो दबा जा रहा था। जैसे जैसे एक एक पग आगे बढ़ा रहा था रुपए देने के लिए, दीनता के भार से दबा जा रहा था कि हाय कितनी गरीबी है, कितने बेबस हैं। पूस की अंधेरी रात, आकाश पर तारे भी ठिठुरते हुए मालूम होते थे। हल्कू अपने खेत के किनारे ऊख के पत्तों की एक छतरी के नीचे बांस के खटोले पर अपनी पुरानी गाढ़ी की चादर ओढ़े बड़ा कांप रहा था। खाट के नीचे उसका संगी कुत्ता जबरा, तो कुत्ते का नाम पूछ लिया जाए, हल्कू के संगी का नाम क्या था, इस तरीके से देख देखिए कमाल का सवाल बन सकता है। हल्कू के देखिए उसका संगी कुत्ता जबरा पेट में मुंह डाले सर्दी से कू कू कर रहा था। यहाँ पर अब पूछा जाए हल्कू का संगी कौन था, तो ध्यान में रखना कुत्ता जबरा। सवाल एक बन गया इस तरीके से। दूसरा, हल्कू के कुत्ते का क्या नाम था, जबरा। ठीक है, दूसरा सवाल। इसी तरीके से सवाल आएंगे तो आपको एक एक चीज़ के एक एक शब्दों पर एक एक लाइन पर है जो ध्यान से है जो सुनना है, समझना है और चलते जाना है। दो में से एक को भी नींद नहीं आ रही, दो में से एक को भी नींद नहीं आ रही थी, यानी कि दोनों यहाँ पर किसके लिए आया है, हल्कू और ये अपने साहब जबरा कुत्ता, दोनों के लिए। ठीक है, हल्कू ने घुटनियों को गर्दन में चिपकाते हुए कहा, क्यों जबरा जाड़ा लगता है? कहता तो था घर में पुआल पर लेट रहे, मैं कहता था घर में पुआल पर पड़ा रहे तू लेटा रहे, तो यहाँ क्या लेने आए थे? अब खाओ ठंड, मैं क्या करूँ, जानते थे मैं यहाँ हलवा पूरी खाने आ रहा हूँ, दौड़े दौड़े आगे मेरे पीछे तुम, अब रोवो नानी के नाम को, अब रोवो नानी के नाम को, वो उसे बोले जा रहा है। जबरा ने पड़े पड़े दुम हिलाई, जबरा ने पड़े पड़े दुम हिलाई, अपनी कूं को दीर्घ बनाता हुआ कहा, कल से मत आना मेरे साथ, नहीं तो ठंडे हो जाओगे। यही यही रांड पछुआ न जाने कहाँ से बर्फ लिए आ रही है। यह तत्कालीन समय की जो शब्दावली है उसको जो क्षेत्रीय भाषा है, जो लोकल लैंग्वेज है, उसका प्रयोग करते हुए कि ये न जाने कहाँ से बर्फ़ लिए आ रही, कहाँ से बर्फ़ लिए आने का मतलब बहुत ठंडी ठिठुरन भरी है जो हवा चल रही थी, कहाँ से बर्फ़ लिए आने से तात्पर्य बहुत ठंडी ठंडी हवा की ये कहाँ से बर्फ़ लिए आ रही है। उठूँ फिर एक चिलम भरूँ सर्दी को मिटाने के लिए, किस तरह रात तो कटे, आठ चिलम तो पी चुका। कितनी चिलम? आठ चिलम तो पी चुका। ये खेती का मज़ा है। और एक भगवान ऐसे पड़े हैं जिनके पास जाड़ा आए तो गर्मी से घबराकर भागे। मोटे मोटे गद्दे, लिहाफ, कंबल, मजाल है जाड़े का गुजर हो जाए।
तकदीर की खूबी, मजदूरी हम करें और मज़ा दूसरे लूटे, कि मजदूरी तो हम करें और मज़ा है जो दूसरे लूटे। हल्कू उठा, गड्ढे में से जरा सी आग निकाल कर चिलम भरी। जबरा भी उठ बैठा। जबरा कौन? कुत्ता साहब। हल्कू ने चिलम पीते हुए कहा, पिएगा चिलम? कुत्ते से संवाद कर रहा है वो कि पिएगा चिलम? जाड़ा तो क्या जाता है, हाँ जरा मन बदल जाता है। कि देखिए कितना कमाल का कि जाड़ा तो क्या जाता है, हाँ जरा मन बदल जाता है। किसका कथन है? हल्कू का। हल्कू कह रहा है कुत्तों की यार जाड़ा तो क्या ही जाता है चिलम से, पर थोड़ा मन है जो डाइवर्ट हो जाता है, मन है जो दूसरी तरफ लग जाता है, थोड़ा ऐसा लगता है कि जाड़ा कम है। जबरा ने उनके मुंह की ओर प्रेम से छलकती हुई आंखों से देखा, प्रेम दिखाते हुए, प्रेम दर्शाते हुए आंखों से देखा। हल्कू आज और जाड़ा खा ले, कि हल्कू आज और जाड़ा खा ले, कल से मैं यहाँ पुआल बिछा दूंगा, कि आज आज खा ले, उसी में घुसकर बैठना, तब जाड़ा न लगेगा। जबरा ने अपने पंजों उसकी घुटनियों पर रख दिए और उसके मुंह के पास अपना मुंह ले गया। हल्कू को उसकी गर्म सांस लगी। जैसे ही कुत्ते की सांस निकली, उसके मुंह को पास ले जाने पर हल्कू को भी थोड़ी गर्माहट महसूस हुई। चिलम पीकर हल्कू फिर <coughs> माफ़ करें, चिलम पीकर हल्कू फिर लेटा और निश्चय करके लेटा कि चाहे कुछ हो अब की सो जाऊंगा। पर एक ही क्षण में उसके हृदय में कंपन होने लगा। उसी पल में कभी इस करवट लेटता, कभी उस करवट पर। जाड़ा किसी पिशाच की भांति, किसी राक्षस की भांति उसकी छाती को दबाए हुए था। वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा आप, अगर नहीं किया है तो। जब किसी तरह न रहा गया तो उसने जबरा को धीरे से उठाया और उसके सिर को थपथपाकर उसे अपने गोद में सुला लिया। और ज़्यादा सर्दी लगी तो कि जबरा को भी लग रही होगी और हल्कू भी लगी, तो उसे उठाया गोद में और अपने पास अपने गोद में सुला लिया। कुत्ते की देह से, कुत्ते के शरीर से जाने कैसी दुर्गंध आ रही थी, पर वह उसे अपनी गोद में चिपटाए हुए ऐसे सुख का अनुभव कर रहा था जो इधर महीनों से उसे नहीं मिला था। जबरा शायद ये समझ रहा था कि स्वर्ग यही है और हल्कू की पवित्र आत्मा में तो उस कुत्ते के प्रति घृणा की गंध तक न थी, सिर्फ प्रेम ही प्रेम था, अगाध स्नेह था। अपने किसी अभिन्न मित्र या भाई को भी वह इतनी ही तत्परता से गले लगाता। वह अपनी दीनता से आहत न था जिसने आज उसे इस दशा को पहुंचा दिया। नहीं, इस अनोखी मैत्री ने जैसे उसकी आत्मा के सब द्वार खोल दिए थे और उनका एक एक अणु प्रकाश है जो चमक रहा था। सहसा जबरा ने किसी जानवर की आहट पाई। उसे जबरा को लगा, जबरा कुत्ते को लगा कि वो जानवर आया है। इस विशेष आत्मीयता ने उसमें एक नई स्फूर्ति पैदा कर पैदा कर रही थी जो हवा के ठंडे झोंकों को तुच्छ समझती थी। वह झपट कर उठा और छपरी से बाहर आकर भूंकने लगा। हल्कू ने उसे कई बार पुकार कर बुलाया, पर वह उसके पास न आया। हार में चारों तरफ दौड़ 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 कर भौंकता रहा, भौंकता रहा। हार में यानी खेत में, ध्यान में रखना, हार शब्द बोले खेत में जहाँ खेती कर रखी थी, दौड़ता रहा, भौंकता रहा। एक क्षण के लिए आ भी जाता तो तुरंत ये जो फिर दौड़ जाता, एक बार आ जाता फिर भाग जाता। कर्तव्य उसके हृदय में अरमान की भांति उछल रहा था। बहुत अच्छा कथन है, बहुत अच्छी पंक्ति है। पूछ लिया जाए कर्तव्य उसके हृदय में अरमान की भांति उछल रहा था, तो यहाँ पर उसके किसके लिए आया है, तो उसके यानी जबरा कुत्ता के लिए। देखिए आप कल्पना भी नहीं कर सकते सवाल कैसे बनता है। तो जबरा कुत्ता था, उसके लिए यहाँ पर ये आया है साहब। तो ये एक बढ़िया सवाल बन सकता है। चलिए आगे। एक घंटा और गुजर गया साहब। रात ने शीत को हवा से धधकाना शुरू कर दिया। हल्कू उठ बैठा और दोनों घुटनों को छाती से मिलाकर सिर को है जो उसमें छिपा लिया। जैसे हम बैठते हैं ना, अपने जो घुटने होते हैं मारवाड़ों के गोडा के मायने मातो दे रहे से बिल्कुल सर्दी लगे नहीं, बिल्कुल सिकुड़ कर छिपा लिया। फिर भी ठंड कम न हुई, ऐसा जान पड़ता था सारा रक्त जम गया है। धमनियों में रक्त की जगह हिम बह रही है, ऐसा लग रहा है कि खून की जगह अब तो बर्फ सी बह रही है, इतनी ठंड लग रही थी। उसने झुककर आकाश की ओर देखा, अभी कितनी रात बाकी है। उसे लगा कितनी रात बाकी है, कब सुबह होगी। सप्तऋषि अभी आकाश में आधे भी नहीं चढ़े। सप्तऋषि जो मंडल कहलाते हैं, सात तारों का जो समूह एक जगह दिखता है ना, उसके लिए आया। क्यों तो आकाश में आधे भी नहीं चढ़े अभी तो दिख रहे हैं, अभी तो ऊपर आ जाएंगे तब कहीं सवेरा होगा। अभी पहर से ऊपर रात है साहब, एक पहर से ज़्यादा अभी रात बाकी है। हल्कू के खेत से कोई एक गोली के टप्पे पर आमों का एक बाग था। पतझड़ शुरू हो गई थी, बाग में पत्तियों को ढेर लगा हुआ था। हल्कू ने सोच हल्कू ने सोच चलकर पत्तियां बटोर सोचा कि पत्तियां <coughs> चलकर पत्तियां बटोरूं और उन्हें जलाकर जो खूब तापूं में खूब आग सेकूं। रात को कोई मुझे पत्तियां बटोरते देख देख तो समझे कोई भूत है, कोई ये नहीं समझ ले कि ये तो भूत आ गया है। कौन जाने कोई जानवर ही छिपा बैठा हो, मगर अब तो बैठे है जो नहीं रहा जाता। उसने पास के अरहर के खेत में जाकर कई पौधे उखाड़ दिए और उनका एक झाड़ू बनाकर हाथ में सुलग सुलगता हुआ सुलगाता हुआ उपला लिए बगीचे की तरफ चला। जबरा ने उसे आते देखा, पास आया और दुम हिलाने लगा। हल्कू ने कहा, अब तो नहीं रहा जाता जबरू, चलो बगीचे में पत्तियां बटोर कर तापे टाटे हो जाएंगे फिर आकर सोएंगे। ताते यानी गर्म हो जाएंगे फिर सोएंगे, अभी तो बहुत रात है यार। जबरा ने कू कू करके सहमति प्रकट की और आगे बगीचे की ओर चला। बगीचे में खूब अंधेरा छाया हुआ था और अंधेरा अंधकार में निर्दय पवन पत्तियों को कुचलता हुआ चला जाता था। वृक्षों से ओस की बूंदें टप टप नीचे टपक रही थी और है जो सर्दी लग रही थी। एकाएक एक झोंका मेहंदी के फूलों की खुशबू लिए हुए आया। हल्कू ने कहा, कैसी अच्छी महक आई है जबरू, तुम्हारी नाक में भी तो सुगंध आ रही है। जबरा को कहीं ज़मीन पर एक हड्डी पड़ी मिल गई थी। उसे निचोड़ रहा था। हल्कू ने आग जमीन पर रख दी और पत्तियां बटोरने लगा। जरा देर में पत्तियों का ढेर लग गया था। हाथ ठिठुरे जाते थे, नंगे पांव गले जाते थे और वह पत्तियों का पहाड़ खड़ा कर रहा था। इसी अलाव में वह ठंड को जलाकर भस्म कर देगा आज, इसी अलाव में ठंड को जलाकर भस्म कर देगा आज। थोड़ी देर में अलाव है जो जल उठा। उसकी लौ ऊपर वाले वृक्ष की पत्तियों को छू छू कर भागने लगी। उस अस्थिर प्रकाश में बगीचे के विशाल वृक्ष ऐसे मालूम होते थे मानो उस अथाह अंधकार को अपने सिरों पर संभाले हुए हो। अंधकार के उस अनंत सागर में यह प्रकाश एक नौका के समान हिलता मचलता हुआ जान पड़ता था। हल्कू अलाव के सामने बैठा आग तप रहा था। एक क्षण में उसने दोहर उतार कर बगल में दबा ली, दोनों पांव फैला लिए, मानो ठंड को ललकार रहा हो कि आ जाओ अब, तेरी जी में आए सो कर ले, क्योंकि अब तपन महसूस हो रही थी उसे सामने से। ठंड की असीम शक्ति पर विजय पाकर वह विजय गर्व को हृदय में छिपा न सकता था। उसने जबरा से कहा, क्यों जबर, अब ठंड नहीं लग रही है? जबर ने कू कू करके मानो कहा, अब क्या ठंड लगती ही रहेगी? पहले से ये उपाय न सूझा नहीं? इतनी ठंड क्यों कहते कि तुम्हें पहले दिमाग में नहीं आई ये बात, पहले दिमाग में आ जाती, पहले ये उपाय सूझ जाता तो मुझे ठंड नहीं लगती अभी तक। जब्बर ने पूंछ हिलाई, अच्छा आओ इस अलाव को कूद कर पार करें, देखें कौन निकल जाता है। अगर जल गए जल गए बचा तो मैं दवा न करूंगा, अगर जल गए और बचा तो मैं दवा न करूंगा। जब्बर ने <coughs> उस अग्नि राशि की ओर कातरा नेत्रों से देखा। मुन्नी से कल न कह देना नहीं लड़ाई करेगी, मुन्नी को मत कह देना कि आग तपाई थी, आग के ऊपर से हम कूद के आए थे, और मुन्नी से कह दिया ना तो फिर लड़ाई हो जाएगी। यह कहता हुआ वह उछला और उस अलाव के ऊपर से साफ निकल गया। पैरों में जरा लपक लगी पर वह कोई बात न थी। जबरा आग के गिर्द घूम कर उसके पास आ खड़ा हुआ। हल्कू ने कहा, चलो चलो, इसकी सही नहीं, ऊपर से कूद कर आओ। वह फिर कूदा और अलाव के इस पार आ गया। पत्तियां जल चुकी थी। बगीचे में फिर अंधेरा छा गया था। राख के नीचे कुछ कुछ आग बाकी थी जो हवा का झोंका आ जाने पर जबरा जरा जाग उठती थी, यानी वापस आग भभकने लगती थोड़ी सी हवा के झोंके से, पर एक क्षण में फिर आंखें बंद कर लेती थी। हल्कू ने फिर चादर ओढ़ ली और गर्म राख के पास बैठा हुआ एक गीत गुनगुनाने लगा। क्या उसके बदन में गर्मी आ गई थी, पर ज्यों-ज्यों शीत बढ़ती जाती उसे आलस्य है जो दबाए लेता था। जबरा जोर से भौंक कर खेत की ओर भागा। हल्कू को ऐसा मालूम हुआ कि जानवरों का एक झुंड खेत में आया है, शायद नील गायों का झुंड था। उनके कूदने दौड़ने की आवाज़ें साफ कान में आ रही थी। फिर ऐसा मालूम हुआ कि खेत में चर रही है। उनके चबाने की आवाज़ चर चर सुनाई देने लगी। उसने दिल दिल में <coughs> दिल में कहा, नहीं, जबरा के होते कोई जानवर खेत में नहीं आ सकता। नोच डाले, मुझे भ्रम हो रहा है। कहाँ, अब तो कुछ नहीं सुनाई देता, मुझे भी कैसा धोखा हुआ। उसने जोर से आवाज़ लगाई, जबरा जबरा। जबरा भौंकता रहा, उसके पास न आया। फिर खेत के चरे जाने की आहट मिली। अब वह अपने को धोखा न दे सका। उसे अपनी जगह से हिलना जहर लग रहा था। कैसा ददाया हुआ बैठा था बिल्कुल। इस जाड़े पाले में खेत में जाना, जानवरों के पीछे दौड़ना, उसे ऐसा ही जान पड़ा कि नहीं छोड़ो रे यार। वह अपनी जगह से हिला भी नहीं। उसने जोर से आवाज़ लगाई, हिलो हिलो हिलो। जबरा फिर भूख उठा। जानवर खेत चर रहे हैं, फसल तैयार है, कैसी अच्छी खेती थी, पर यह दुष्ट जानवर उसका सर्वनाश किए डालते हैं। हल्कू पक्का इरादा करके उठा और दो तीन कदम चला, पर एकाएक हवा का ऐसा ठंडा चुभने वाला बिच्छू की तरह डंक मारने वाला सा झोंका लगा कि वह फिर बुझते हुए अलाव के पास आ बैठा, जो अलाव बुझ रहा था, और राख को कुरेद कर अपनी ठंडी देह को है जो गरमाने लगा, अपने शरीर को और तपाने लगा। जबरा अपना गला फाड़ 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 डालता था। नील गायें खेत का सफाया किए डालती थी और हल्कू गर्म राख के पास शांत बैठा हुआ था। अकर्मण्यता ने रस्सियों की भांति उसे चारों तरफ से जो जकड़ रखा था। किसको? तो ये सवाल बन सकता है बहुत अच्छा। अकर्मण्यता ने रस्सियों की भांति उसे चारों तरफ से जो जकड़ रखा था। किसको? हल्कू को। ठीक है, आज से बन गया था कि छोड़ो रे यार। उसी राख के पास गर्म जमीन पर वही चादर ओढ़ कर है जो सो जाता है। सवेरे जब उसकी नींद खुली तब चारों तरफ धूप फैली गई थी, फैल गई थी और मुन्नी की मुन्नी रही थी, क्या सोते रहोगे? मुन्नी कह रही थी क्या सोते रहोगे, तुम यहाँ आकर रम गए और उधर सारा खेत चौपट हो गया, तुम तो यहाँ पर मस्त हो गए, सारा खेत खा गई गाय। हल्कू ने उठकर कहा, हल्कू ने उठकर कहा, क्या तू खेत से होकर आ रही है? मुन्नी बोली, हाँ, सारे खेत का सत्यानाश हो गया, भला ऐसा भी कोई सोता है? तुम्हारे यहाँ मड़ैया डालने से क्या हुआ, <coughs> या पड़े रहने से क्या हुआ, आकर देखने से? हल्कू ने बहाना किया, मैं मरते मरते बचा, तुझे अपने खेत की पड़ी है, पेट में ऐसा दर्द हुआ, ऐसा दर्द हुआ कि मैं नहीं जानता हूँ। अब गोली दे रहा है उसको, मुन्नी को। दोनों फिर खेत के डांड पर आए, देखा सारा खेत रोंदा पड़ा हुआ है और जबरा मड़ैया के नीचे चित लेटा है, मानो प्राण ही न हो, क्योंकि वो तो सारी रात भौंक रहा था उनको भगाने के लिए, इसको बुलाने के लिए, लेकिन ये जो हल्कू महोदय सुनते ही नहीं थे और शरीर से जबर था ये। दोनों खेत की दशा देख रहे थे। मुन्नू के मुख पर मुन्नी के मुख पर उदासी छाई थी, पर हल्कू प्रसन्न था। मुन्नी ने चिंतित होकर कहा, अब मजूरी करके मालगुजारी भरनी पड़ेगी। हल्कू ने प्रसन्न मुख से कहा, रात को ठंड में यहाँ सोना तो न पड़ेगा। कितनी बा, बात कही है कि ठंड में यहाँ सोना तो नहीं पड़ेगा, सल्टा दिया खा गए तो ठीक रहा, मजदूरी कर लेंगे, पर रात को तो यहाँ सोना नहीं पड़ेगा। तो ये थी अपनी कहानी, कैसी क्या लगी कमेंट करके आप बताना। लाइक नहीं किया है वीडियो को तो अभी तक लाइक कर दीजिए। सभी दोस्तों को सभी ग्रुप में ज़रूर ज़रूर शेयर करें। यहाँ पर ग्रेड फर्स्ट और सेकंड का निःशुल्क रूप से पाठ्यक्रम करवाया जा रहा है और जो रीट की तैयारी करा उसके लिए भी ऑलरेडी सारा पाठ्यक्रम पहले करवाया हुआ है, प्लेलिस्ट में आप जाकर देखिए मिल जाएगा। पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कवि आदि गणेश हिंदी नाम से टेलीग्राम चैनल है। और साथ ही जो मैंने प्रारंभ में कहा आपको न्यूज़ देने वाला हूँ, देखिए कक्षा रीट के लिए स्पेशली रीट के अंदर जो जो पाठ शामिल होते हैं N C R T, N C E R T के अंदर एन सी ई आर टी छः से लेकर दस तक, कक्षा छः से लेकर दस तक की रीट के अंदर जो जो पाठ शामिल होते हैं उन्हीं का बहुत बेहतरीन ढंग से हमने संकलन किया है, वन लाइनर के रूप में, कोई भी फैक्ट नहीं छोड़ा है। अगर आप ऐसे एन सी ई आर टी छः से दस तक की सामाजिक वाली अपनी किताबें पढ़ोगे रीट के लिए, जो जो टॉपिक लगते हैं <coughs> तो आपको बहुत समय लग जाएगा और बहुत पैसा भी लग जाएगा। तो बहुत बेहतरीन ढंग से जो जो पाठ लगते हैं रीट के अंदर एन सी ई आर टी के, उनको बहुत बेहतरीन ढंग से संकलन किया है। वो छः से कक्षा छः से आठ तक के तो अभी तक हमने तैयार कर लिए हैं, और नाइन्थ और टेंथ के लगभग दो तीन तारीख तक, दो या हो सकता है दो तारीख या तीन तारीख तक कंप्लीट दसवीं तक तैयार हो जाएंगे। बिल्कुल नाम मात्र के शुल्क में है जो आपको दे दिए जाएंगे। और टेलीग्राम पर मैंने एक दो पेज भी डाले कि इस तरीके से तैयार किया गया, उनको उनको आप आ, मुश्किल से तीन दिन के अंदर अच्छे से पढ़ लोगे पूरी एन सी ई आर टी छः से दस तक को। तो नाम मात्र शुल्क रखेंगे, जैसे दो तीन तारीख को ये नाइन्थ और टेंथ के भी तैयार हो जाते हैं, आपको सूचित कर देंगे और आप वो ये नोट्स ले सकते हो। बहुत बेहतरीन ढंग से इनको पढ़ने के बाद आपको एन सी ई आर टी नहीं पढ़नी पड़ेगी। तो ठीक है, जुड़े रहिए, जोड़ते रहिए। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।